हाय स्टूडेंट, आप सभी को स्वागत है आपके अपने चैनल ABPN EDUCATION में। और आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास टू के मैथ, और यह जो है अभ्यास 14 है। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है क कहता है निम्नलिखित संख्याओं में से कौन-कौन सी संख्याएँ क्रमशः दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, अठारह तथा पच्चीस से विभाजित होगी। तो आप पिछले वीडियो आप लोग अगर नहीं देखे होंगे तो आप पहले जो है इसके पिछले वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें जो है बताया गया है कि ये सबसे विभाज्य होने के नियम क्या है, उस नियम को चर्चा किया गया है, है ना। तो इसमें जो है आज हम केवल जो है क्वेश्चन बताएंगे। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है क का फर्स्ट क्वेश्चन 408, 408 इसको बताना है क्या यह दो से विभाजित है। तो दो से विभाजित होने का नियम क्या है कि इकाई अंक चाहे अंतिम एक अंक, चूंकि अंतिम एक अंक आठ है, यानी कि दो से कटे वाला है, ठीक है, आठ है या दो से कटे वाला है, कटे वाला है, है ना। अतः 408 दो से विभाज्य है। पहला तो एगो जांच हो गया, है ना, पहला जांच हो गया कि दो से ही विभाज्य है। अब देखेंगे क्या तीन से विभाज्य है, तो अब कहेंगे अब तीन से विभाज्य होने का नियम क्या है कि अंकों का योग जो है तीन से विभाजित होना चाहिए, अंकों का योग। तो अंकों का योग देखिए चार प्लस जीरो प्लस आठ, आठ चार बारह होगी, अंकों का योग बारह, तो बारह जो है तीन से विभाजित है, तो कहेंगे इसीलिए कहेंगे चूंकि बारह तीन से विभाज्य है, विभाज्य है, अतः, अतः 408 भी तीन से विभाज्य होगी, विभाज्य होगी। तो दूसरकों के जांच हो गया। इसी प्रकार से अब चार से कर रहा है, कह, कह रहा है कि चार से विभाज्य है कि नहीं वो बताओ। तो कहेंगे अब चार से विभाज्य होने का नियम क्या है कि अंतिम दो अंक चार से कटे वाला होना चाहिए, नहीं तो डबल जीरो होना चाहिए। कहेंगे कि अंतिम दो अंक जीरो आठ या चार से कटे वाला है, तो जब चार से कटे वाला है ये है तो इसीलिए लिखेंगे अतः चार सौ आठ चार से विभाज्य होगी, चार से विभाज्य होगी। चार से अब देख लिए, अब कह रहा है कि पाँचों से करो, छः से आठों, इसमें बारह को करेंगे, मतलब पच्चीस तक करेंगे। तो अब देखिए इसमें तो कह रहा है अब आगे पाँच से जांच करने के लिए, पाँच से जांच करने का नियम क्या है कि अंतिम एक अंक जीरो होना चाहिए, नहीं तो पाँच से कटे वाला होना चाहिए, लेकिन है ये नहीं है। कहेंगे अब कहेंगे अंतिम एक अंक जीरो या पाँच नहीं है, अतः चार सौ आठ पाँच से विभाज्य नहीं है, नहीं होगी। ठीक है, पाँच से भी देख लिया, अब छः से तो कहेंगे अब छः से विभाज्य होने का नियम क्या है कि जो संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य होगा वो संख्या छः से विभाज्य होगा। देखिए तो दो से भी विभाज्य है, तीन से भी विभाज्य है। कहेंगे चूंकि चार सौ आठ दो एवं तीन दोनों से विभाज्य है, से विभाज्य है, जब दोनों से विभाज्य है ये है तो इसीलिए लिखेंगे अतः चार सौ आठ छः से भी विभाज्य होगी, छः से भी विभाज्य होगी। छः से होगी। अब आठ से कह रहा है, आठ से अब आठ से विभाज्य, तो आठ से विभाज्य होने का नियम क्या है कि जो इसका तीन अंक है, अंतिम तीन अंक, वह आठ से कटे वाला होना चाहिए, नहीं तो तीन को जीरो होना चाहिए। इसको देखिए तो आठ से कटे वाला है तो आठ से कट जा रही है, है ना। तो कहेंगे कि चूंकि चार सौ आठ आठ से विभाजित है, विभाजित है, इतना छोटा रहेगा तो तुरंत भाग लगा के देख लेंगे तो ये आठ से विभाजित है। फिर नौ से विभाज्यता का नियम क्या कहता है कि अंकों का योग नौ से कटे वाला होना चाहिए, तो अंकों का योग बारह आ रहा है, क्या बारह नौ से कटती है? नहीं। तो लिखेंगे अब अंकों का योग योग नौ से विभाज्य नहीं है, विभाज्य नहीं है, नौ से विभाज्य न है, इसका मतलब नौ से नौ कटेगी, अतः चार सौ आठ नौ से विभाज्य नहीं होगी, विभाज्य नहीं होगी, है ना। चलिए अभी नौ तक देखे हैं, अभी भाई भाई इतना मनी बाकी है, दस, ग्यारह, बारह, अट्ठारह और पच्चीस। चलिए इसको मिटाते हैं, इतना जो है आप नोट कर सकते हैं, है ना। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को पॉज करके आप इतना नोट कर लें। चलिए अब नौ तक तो कर दिए हैं, अब दस, ग्यारह, बारह ये सभी को देखना है। चलिए उस सबको भी देखते हैं, एक ही क्वेश्चन बताएंगे, बाकी सब जो है क्वेश्चन इसी तरह से जो है बनाना है। मतलब बीस क्वेश्चन है, एकदम बहुत मनी जो है ये बनेगा। चलिए अब चार सौ आठ है, पहले क्वेश्चन के आंसर अभी हो रहा है सब। दस से विभाज्य का नियम क्या है कि अंतिम एगो जीरो होना चाहिए। कहेंगे संख्या चार सौ आठ, चूंकि चार सौ आठ के अंतिम अंक, अंतिम एक अंक शून्य नहीं है, नहीं है, अतः अतः चार सौ आठ दस से विभाज्य नहीं है, विभाज्य नहीं है। फिर क्या कहता है, अब ग्यारह से विभाज्य, ग्यारह से विभाज्य के सम स्थानों के अंकों का योग विषम स्थानों के अंकों का योग के अंतर जीरो चाहे तो ग्यारह से कटे वाला होना चाहिए। तो लिखते हैं सम स्थानों का, सम स्थानों के अंकों का योग का योग, सम स्थान में कौन है, पहला स्थान ही दूसरा स्थान, तो दूसरे स्थान ना है तो जीरो। विषम स्थान के अंकों का योग देखें, विषम स्थानों के अंकों का योग, तो बोलो विषम स्थान के अंकों का योग मतलब पहला स्थान है तीसरा स्थान विषम स्थान है, तो चार प्लस आठ तो हो जाएगा बारह, है ना। तब इसका अंतर निकालते हैं, तब बारह माइनस जीरो बराबर बारह है, ग्यारह से तो कटे वाला ये भी नहीं किया, तो कहेंगे अतः चार सौ आठ ग्यारह से विभाज्य नहीं होगी, नहीं होगी। चलिए भाई ग्यारह तक तो देख लिए। बारह से विभाज्य का नियम क्या है, अब बारह से विभाज्य का नियम है कि जो चार और तीन से कटेगा वो बारह से कट जाएगा। तो उन्हें देख रहे थे कि चार और ये तीन दोनों से कट रही थी, तो लिखेंगे चूंकि चार सौ आठ चार एवं तीन दोनों से विभाज्य है, विभाज्य है, अतः चार सौ आठ बारह से भी विभाज्य होगी, अब बारह से कर दिए और उसके बाद अठारह से है, तो अठारह से नियम क्या है कि इस छः तरी अठारह मतलब जो छः और तीन से विभाज्य है वो अठारह से विभाज्य होगा। कहेंगे चार सौ आठ चूँकि चार सौ आठ छः तथा तीन दोनों से विभाज्य है, से विभाज्य है, अतः चार सौ आठ अठारह से भी विभाज्य होगी, विभाज्य होगी। ओके, अब देखिए आगे, अब 25 से करना है तो 25 से विभाज्यता के नियम क्या है कि अंतिम में दो गो जीरो रहना चाहिए, नहीं तो 25 से कटे वाला होना चाहिए, और दोनों में से कुछ नहीं है। तो लिखेंगे कि 408 के अंतिम दो अंक, दो अंक डबल जीरो शून्य शून्य या 25 से कटे वाला नहीं है, नहीं है, अतः 408 25 से विभाज्य नहीं होगी, विभाज्य नहीं होगी, है ना। चलिए, ये जो है जाके यहाँ पे पहला प्रश्न आंसर अभी हुआ, सब का जो है आंसर हम लोग निकाल लिए। इसी प्रकार से जय गो क्वेश्चन है उतना सभी प्रश्न के जो है आंसर इतना ही बड़ा बड़ा बनाना है, है ना। तो चलिए बाकी जो है सब क्वेश्चन को इसी तरह से जो है आप बनाएंगे। अब देखते हैं यहाँ पे ख नंबर क्वेश्चन। अब बाकी जिसको समझने में दिक्कत है वो इसके पीछे वाला वीडियो को ज़रूर देखें, उसमें सभी के बारे में जो है बताया गया है नियम। चलिए ख नंबर क्वेश्चन है कि रिक्त स्थानों में ऐसा अंक लिखो कि छः का गुणनखंड हो। ख नंबर क्वेश्चन में रिक्त स्थान में वैसा अंक लिखो जो कि छः का गुणनखंड है। तीन खाली स्थान बक्सा और दो पाँच दो ऐसा है। खाली स्थान के जगह पे कोची लिख दें कि छः से कट जाए। छः से कटे के नियम क्या है कि दो लास्ट में जो है दो से कटने वाला चाहिए, मतलब अंतिम अंक दो होना चाहिए, चाहे दो से कटने वाला। कहेंगे कि चूंकि अंतिम एक अंक, एक अंक क्या है, चाहे छोड़िए इसको डायरेक्ट ऐसे देखिए, अंकों का योग जो है हमें निकाले तो तीन से कटने वाला आना चाहिए। तो अंकों का योग निकाले, अंकों का योग तो कितना आएगा भाई, थ्री प्लस बक्सा प्लस पाँच प्लस दो, पाँच दो सात तीन दस, दस प्लस बक्सा। तो बॉक्स के जगह पे कोची लिखें कि मतलब तीन से ही कटे वाला आ जाए, आ जाना चाहिए, है ना। तो इस पे घटाएंगे नहीं, जोड़ का चिन्ह है तो हम जोड़ना होगा, मतलब दो यहाँ रख देंगे तो बारह हो जाएगा, जो कि तीन से कट जाएगा। तो लिखेंगे बॉक्स के स्थान पर दो रखने से अंकों का योग तीन से कटेगी, तीन से कट जाएगी, अतः बॉक्स के स्थान पर दो रखने से छः से भी पूर्णतः विभाजित होगी। इस प्रकार से ये वाला ख नंबर क्वेश्चन जितना भी है सबको जो है ऐसे ही बनाएंगे। छः से कह रहा है तो देख लेंगे कि दो से कटे वाला है कि नहीं, तो दो से तो कटे वाला है ही है, क्योंकि अंतिम एक अंक कोची है, दो है। तो कोई कोई में नहीं भी रहेगा तो उसको पहले ही छांट देंगे कि तो होवेगा नहीं, लेकिन होगा ही, क्योंकि शुरुए बार में क्वेश्चन दे दिया कि छः से विभाज्य है तो बॉक्स के स्थान पे क्या होगा। तो बस देखेंगे अंकों का योग, और योग इतना जब आएगा, कुछ कुछ आएगा, वो बक्सा आ जाएगा, तो देखेंगे अपने मन से सोच के कि बक्सा के स्थान पे कोची रखें, तो वो रखेंगे और इस प्रकार से हम स्टेटमेंट लिख देंगे। ठीक है, चलिए इसी प्रकार से ग नंबर क्वेश्चन देखते हैं। और ग नंबर क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों में ऐसा अंक लिखो कि वह जो है नौ का गुणनखंड हो जाए। तो नौ का गुणनखंड होने के लिए वही बात है कि नौ से योग जो है नौ से कटना चाहिए। जैसे ग नंबर के फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कहता है दो बॉक्स फोर और टू, तो नौ का गुणनखंड है, मतलब नौ से ही कटे वाला है, नौ से ही पूरा पूरा कट जाएगी। तो नौ से कटे का नियम क्या है कि अंकों का योग नौ से कटना चाहिए। तो अंकों का योग देखते हैं निकाल के, दो प्लस बॉक्स प्लस चार प्लस दो, चार दो छः दो आठ प्लस बॉक्स। तो बताबो तो इसमें हम कोशिश जोड़ दें कि नौ से कट जाए, तो कहेंगे आपकी एक एक है ना। तो लिखेंगे बॉक्स के स्थान पर, चूंकि बॉक्स के स्थान पर एक रखने से अंकों का योग नौ से विभाज्य होगी, विभाज्य होगी। अतः बॉक्स के स्थान पर बॉक्स के स्थान पर नौ से पूछ रहा है, इसमें आओ ज़्यादा स्टेटमेंट नहीं लिखेंगे, एक ही स्टेटमेंट में हो जाएगा कि बॉक्स के स्थान पर एक रखने से नौ से विभाज्य होगी, अतः वो संख्या भी नौ से पूर्णतः विभाज्य होगी। मतलब ऐसा लिख भी सकते हैं, अतः दो और यहाँ पे एक लिखेंगे या चार और दो, ये संख्या नौ से पूर्णतः विभाजित होगी, विभाजित होगी। ठीक है, इस प्रकार से जो है इसका आंसर जो है हम लोग कर देंगे। अगला देखिए, अगला जो क्वेश्चन है आपका घ नंबर क्वेश्चन, तो यहाँ पे ध्यान दें, तुरंत जो है अब खत्म होगा वीडियो, क्योंकि एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन और करेंगे। चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, आठ से इसी प्रकार करना है, फिर ग्यारह से, फिर पच्चीस से। तो ये पच्चीस वाला कर दे रहे हैं, देख लीजिए। च च नंबर के फर्स्ट क्वेश्चन है six nine one two box, ऐसा है। तो देखिए, तो लास्ट में कुछ ही रहना चाहिए, पच्चीस से या पच्चीस, पच्चीस से कटे वाला ना तो डबल जीरो, तो यहाँ दो है तो यहाँ पाँच रहना चाहिए, बस आंसर हो गया। तो ये आगे वाला जो है और भी आसानी से बना सकते हैं, तो इतना ही आप खुद से बनाएं और फिर आगे इसके पिछले वाला वीडियो को भी देख लें। तो आज हम यहीं पे जो है वीडियो को एंड करते हैं और फिर से हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट अभ्यास में, अभ्यास पंद्रह को देखेंगे। और आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।